हाई गैज गैज हम लोग तो जानते ही हैं कि किस तरह से एफोर्डेबल और मिड रेंज वाले स्मार्टफोन हमारे मार्केट में प्रते एक दिन लॉंच होते रहते हैं हाली में बहुत सारे फोन जैसे कि Redmi 9 Prime, Poco M2 Pro, Realme X3 Zoom, Samsung M31S गैज इन सारे फोन के अलावा भी बहुत सारे फोन हैं जो कि पिछले कुछ दिनों में लॉंच हुए हैं और गैज इसके साथ ही कुछ ऐसे भी स्मार्टफोन हैं जो कि इस माहिने यानि अगस्त में इंडिया में लॉंच होने वाले हैं अपने बहतरीन फीचर के साथ तो चलिए गाइज वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जान लेते हैं अगस्त में इंडिया में लाउंच होने वाले फोन के बारे में गाइज पहला जो फोन है वो है Realme C15 गाइज हम बता दे Realme C15 इंडोनेसिया में लाउंच हो चुका है ये स्मार्टफोन 6000 mAh के एक बड़ी बैटरी के साथ आती है जिसका Standby Time 57 डिज का बताया जाड़ा है कैजिए आपको 18W का Fast Charging सपोर्ट करता है अब अगर इसके कैमरे की बात करें तो वैसे तो इस फोन में कितने Megapixel का कैमरा दिया गया है ये तो नहीं पता है लेकिन ये फोन रियर में Quad Camera Setup के साथ और Font में Single Camera Setup के साथ साथ Water Drop Notes के साथ आएगी इस फोन के Back में आपको Fingerprint Scanner मिल जाते हैं गैज इसके Bottom Edge में आपको 3.5mm का Audio Jack मिल जाता है अगर इस फोन के Display की बात करें तो इसमें आपको 6.5 इंच का HD Plus डिस्पले Water Drop Notes के साथ मिल जाता है गैज ये फोन आपको 4GB RAM और 128GB स्टोरेज के साथ आती है जिसे आप MicroSD Card लगा करके Expand भी कर सकते हैं और यदि गैज इसके Last Specification यानि प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको Media Tech खेलियो G35 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है गैज रिपोर्ट के मुताबिक इस फोन को 18 अगस्त के लिए इंडिया में सेडियूल किया जा चुका है गैज दूसरा जो फोन है उसका नाम है IQ5 गैज ये फोन चाइना में 17 अगस्त को यानि आज लॉंच किया जाएगा रिपोर्ट के अंसार ये 120 वार्ट फास्ट चार्जिंग और 120 हर्ट रिफ्रेस्टेट के साथ आएगी इसमें आपको फ्लैक्सी प्रोसेसर स्नैप डैगन 865 के साथ साथ 8GB का रैम देखने को मिल सकता है गैज हम बता दें ये कर्व डिस्प्ले में टॉप लेफ्ट कॉर्णर पर पंच होल के साथ आ सकती है तो देखते हैं ये स्मार्टफोन इंडियर मार्केट में कब तक किस डेट को देखने को मिल सकता है गैज अब जो तीसरा फोन है वो है सैमसंग गैलेक्सी M51 गैज गैलेक्सी M31S और Note 20 सिरीज के हाली में लॉंच होने के बाद अब सैमसंग ने गैलेक्सी M51 लॉंच करने की घोसना करी है गैज रिपोर्ट के अनुसार इस स्मार्टफोन में आपको MLR डिस्प्ले मिल सकता है साथी इस फोन में फॉंट कैमरे के साथ साथ रियर में Quad Camera Setup देखने को मिल सकता है जिसमें 64 Megapixel का Primary Camera जिसमें आपको सैमसंग का अपना ISOCELL Bright GW1 64 Megapixel सेंसर देखने को मिल जाएगा ये स्मार्टफोन आपको मार्केट में दो वैडियन्ट 64GB और 128GB में देखने को मिल सकते हैं जिसमें आप MicroSD कार्ड की मदद से इसे expand भी कर सकते हैं गैज रिपोर्ट के मुताबिक इस फोन की कीमत Galaxy M31 से ज़्यादा हो सकती है और साथी गैज इस फोन में आपको Samsung का अपना प्रोसेसर Exynos देखने को मिल सकता है गैज चौथे नमर पर जो फोन है वो है Moto G7 गैज Motorola भी अपने flagship phone Age Plus के बाद affordable segment वाले phone को launch करने की तयारी कर रही है गैज इस smartphone Moto E7 को Geekbench में spotted किया गया जिसमें आपको Octa-Code Snapdragon 460 प्रोसेसर के साथ 4GB RAM और 64GB Storage मिल सकता है ये आपको Dual Rear Camera 48MP sensor setup के साथ आ सकता है इसमें ये भी कहा जा रहा है कि phone water drop notch के साथ साथ इसमें 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी जो की fast charging support करता है गैज अब जो phone है वो है Nokia 5.3 गैज नोकिया ने फिर अपने एक smartphone को Indian market में launch करने की तयारी कर रहा है गैज रिपोर्ट के अंसार Nokia 5.3 आपको Indian market में अगस्त के last week तक देखने को मिल सकते हैं जिसमें 6.5 इंच का HD plus display जो की Snapdragon 665 प्रोसेसर के साथ आ सकती है गैज रिउमर्स के मुताबिक इस phone में 4000 mAh की battery और ये phone quad camera setup के साथ जिसमें आपको 13MP का man sensor, 5MP का wide angle camera, 2MP का micro lens और depth sensor मिल सकता है इसके साथ-साथ font में आपको 8MP का camera देखने को मिल सकता है गैज इस phone की कीमत 15,000 से नीचे का बताया जा रहा है जो की MI Vivo Oppo के साथ-साथ बहुत सारे phone को भी compete करने वाला है तो गैज इन सारे phone के उपर आपका क्या विचार है हमें comment में जरूर बताए साथी गैज यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को like जरूर करें और यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें क्योंकि महर हो जाना ऐसे ही informative और useful वीडियो आप लोग के लिए लाता रहता हूँ क्योंकि महर हो जाएब जाएब लाता हूँ